तो मुझे लगता है कि ये अवश्य है कि जॉब्स की नेचर चेंज होगी। और
चलिए, मैं तो खैर जॉब को लेकर उतना परेशान नहीं था, कुछ और गहरी चिंताओं से परेशान हूँ। डेविड ह्यूम नाम के एक दार्शनिक ने यह कहा कि मनुष्य कितनी भी कोशिश कर ले उसके पास क्रिएटिविटी ज़ीरो होती है। We can never be creative to any extent. मैं थोड़ा सा उसका बात समझाता हूँ, फिर आप अपना पक्ष रखिए। उसने कहा कि जब हम पैदा होते हैं तो हमारा दिमाग एक कोरे कागज़ की तरह है। ये जॉन लॉक ने कहा, जिसको डेविड ह्यूम ने फॉलो किया। जो कुछ भी हम सीखते हैं, जानते हैं, वो या तो आता है जो पांच इंद्रियां हैं उनके सेंसेशन से आता है, या हमारे मन के रिफ्लेक्शन से आता है। और मन के रिफ्लेक्शन से भी वही आएगा जो पहले सेंसेशन से आया, उसी के संबंध में आएगा। जितना मैं जानता हूँ वो सब मैंने अनुभव से सीखा है। और जब मैं कहता हूँ कि मैंने कुछ क्रिएटिव काम किया है, मैं दरअसल सिर्फ इतना करता हूँ कि अनुभव से सीखी हज़ारों लाखों चीज़ों में से कुछ को मिक्स कर देता हूँ और फिर मैं क्लेम करता हूँ कि मैंने कुछ नया ईजाद कर दिया है। दरअसल इनोवेटिवनेस, दरअसल क्रिएटिविटी, सृजनात्मकता एक छलावा है। आपकी क्या राय है इस पर? और इस सेंस में क्या कोई भी राइटिंग पूरी तरह से क्रिएटिव हो सकती है?
सर, अगर आरंभ की बात करें तो कभी ना कभी कोई वस्तु पहली बार आई ही होगी, तो उस हिसाब से देखा जाए तो एक लॉजिकल रीजनिंग ये कहती है कि प्रत्येक वस्तु कभी ना कभी पहली बार होती ही है।